Welcome to my channel happy students. आज मैं आप लोगों को JAC बोर्ड इंटरमीडिएट एग्ज़ाम का जो न्यू हिस्ट्री सिलेबस है उस पर आधारित कुछ important question answer बताने वाली हूँ, जो कि आपके चैप्टर टू से रिलेटेड है। इससे पहले मैंने चैप्टर वन का एक वीडियो अपलोड किया है, जिसका लिंक आप डिस्क्रिप्शन से पा सकते हैं। तो डिस्क्रिप्शन में जाके आप उस लिंक से चैप्टर वन के जो important question है उसका वीडियो आप देख सकते हैं। ये वीडियो आपके लिए काफ़ी बेनिफिट देगा, क्योंकि इसमें आपको class twelfth का जो important question answer है history chapter 2 से रिलेटेड वो सारे बताए गए हैं। तो वीडियो तक के एंड तक बने रहे और अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। चलिए स्टार्ट करते हैं ये वीडियो। आपका जो सेकंड चैप्टर है उसका नाम है राजाकिसाऔरनगर। इसमें आप छः सौ ईस्वी पूर्व से छः सौ ईस्वी तक की सभी घटनाओं को पढ़िए, पढ़ेंगे, ठीक है। इसमें आप उस समय के राजाओं के बारे में, उस समय की कृषि व्यवस्था कैसी थी, किसान को राजा को कितना भाग कर के रूप में देना पड़ता था, इससे संबंधित, और उस समय की नागरिक व्यवस्थाएँ कैसी थी, नगर की व्यवस्था, नगर के नियम कानून किस प्रकार के थे, ये सभी आपको इस चैप्टर में पढ़ने के लिए आएगा, ठीक है। तो ये इसी से रिलेटेड ये चैप्टर है, तो इससे कुछ important question है जो आपके इस एग्ज़ाम के लिए काफ़ी इम्पोर्टेंट है, तो आप इसे ज़रूर देखें। चलिए स्टार्ट करते हैं। आपका जो फर्स्ट क्वेश्चन है वह है ऋग्वेद का लेखन किसके द्वारा किया गया था? तो इसका उत्तर हो जाएगा सिंधु नदी तथा उसकी उपनदियों के किनारे रहने वाले लोगों द्वारा। तो ऋग्वेद का लेखन सिंधु नदी और उसकी उपनदियों के किनारे रहने वाली लोगों द्वारा किया गया है। इसे आपको याद रखना है, ये आपके objective question के लिए काफ़ी इम्पोर्टेंट है। आपको पता ही है इस बार आपके सिलेबस से जो नया क्वेश्चन पैटर्न आया है उसमें चालीस नंबर का एडजेक्टिव रहेगा, तो इसे आपको पूरे अच्छी तरह से करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, ब्राह्मी और खरोष्ठी लिपियों की खोज किसने और कब की? तो इसका उत्तर हो जाएगा जेम्स प्रिंसेप ने अठारह सौ तीस ईस्वी में ब्राह्मी और खरोष्ठी लिपियों की खोज की, ठीक है। तो ब्राह्मी और खरोष्ठी लिपि की खोज जेम्स प्रिंसेप ने अठारह सौ तीस में किया था। इसे आपको याद रखना है, ये भी आपके objective question में आ सकता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, अभिलेख शास्त्र किसे कहते हैं? ठीक है, तो अभिलेख शास्त्र अभिलेखों के अध्ययन को कहा जाता है। अभिलेखों के अध्ययन को अभिलेख शास्त्र कहा जाता है, इसे आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रियदर्शी किसे कहते हैं? तो इसका जो उत्तर है वो इस प्रकार लिखिएगा आप, प्रियदर्शी का अर्थ मनोहर मुखाकृति वाले राजा को कहा जाता है। ठीक है, प्रियदर्शी जो मनोहर मुखाकृति, जिसका मुखाकृति बहुत ही सुंदर होता है, वैसे राजाओं को प्रियदर्शी कहा जाता था। ठीक है, इसमें एक आपका जो इम्पोर्टेंट पॉइंट है वो यह है, सम्राट अशोक का दूसरा नाम भी प्रियदर्शी था, इसे आपको याद रखना है। ये आपका ऑब्जेक्टिव में आ सकता है, सम्राट अशोक का दूसरा नाम क्या था। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, सोलह महाजनपदों में महत्वपूर्ण महाजनपदों के नाम लिखिए। आपको पता ही है मौर्य काल में सोलह महाजन महाजनपदों का काफ़ी महत्वपूर्ण स्थान है, तो उनमें से कुछ इम्पोर्टेंट जो है उनका नाम, तो उनका जो नाम कुछ इम्पोर्टेंट महाजनपदों का नाम है बज्जी, मगध, कौशल, कुरु, पांचाल, गांधार और अवंती। ये कुछ इम्पोर्टेंट है, तो इन सब के नाम को आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महाजनपद गण तथा संघ नामक प्रसिद्ध राज्यों के किस राज्यों के किसके द्वारा शासन होता था? तो महाजनपद में किसका शासन होता था, गण में किसका शासन होता था और संघ नामक प्रसिद्ध जो राज्य था उसमें किसका शासन होता था? तो इसका जो उत्तर है वो हो जाएगा आपका महाजनपद में राजा का शासन होता था। ठीक है, महाजनपद में राजा ही शासन करता था। नेक्स्ट है आपका गण तथा संघ। गण तथा संघ में समूह द्वारा शासन होता था। ठीक है, यहाँ पे बहुत सारे लोग मिल के शासन के कार्य को किया करते थे गण तथा संघ में। यहाँ पे भग आपको बता दें, भगवान महावीर और भगवान बुद्ध इन्हीं गणों में से संबंधित है, ये संबंधित थे। इन्हीं गणों में से महावीर बुद्ध और आए थे। संस्कृत में धर्मशास्त्र नामक ग्रंथों की रचना किसने की? तो संस्कृत में धर्मशास्त्र नामक ग्रंथों की रचना ब्राह्मणों ने की थी। इससे आपको याद रखना है, ये काफ़ी important question है। अभिलेख किसे कहते हैं? तो इसका जो उत्तर होगा आपको इस तरह से लिखना है। ये आपके तीन नंबर के लिए क्वेश्चन पूछा जा सकता है या फिर दो नंबर के लिए। ठीक है, तो इसका जो आंसर वो इस तरह होगा। अभिलेख किसे कहते हैं? अभिलेख उन्हें कहते हैं जो पत्थर, धातु या मिट्टी के बर्तन जैसी कठोर सतह पर खुदे होते थे। ठीक है, अभिलेख जो होता था वो किसमें पत्थर, धातु और मिट्टी के बर्तन जैसे कठोर सतह पर खुदे होते थे, उन्हें अभिलेख कहा जाता था। अभिलेखों में लोगों की उपलब्धियाँ, उस समय अभिलेखों में लोगों की उपलब्धियाँ, क्रियाकलाप या विचार लिखे जाते हैं जो उन्हें बनवाते थे। उस समय लोग अभिलेख बनवाते थे, उसमें वो अपनी उपलब्धियाँ, अपना कार्य करने के तरीके, अपना जो विचार होता था उन्हें लिखवाते थे। इनमें राजा के क्रियाकलाप तथा महिलाओं और पुरुषों द्वारा धार्मिक संस्थापकों को दिए गए दान का ब्यौरा होता था, ठीक है। इसमें राजा का जो क्रियाकलाप था वो होता था, महिलाओं और पुरुषों द्वारा धार्मिक संस्थाओं को जो दान दिया जाता था उसका ब्यौरा भी होता था। यानी अभिलेख एक प्रकार का स्थायी प्रमाण होते थे, ठीक। अभिलेख एक तरह का स्थायी प्रमाण होता था। कई अभिलेखों में उनके निर्माण की तिथि भी खुदी होती थी। जिन पर तिथि नहीं मिलती उनका काल निर्धारण आमतौर पर पूरा लेख, पुरालिपि अथवा लेखन शैली के आधार पर हो जाता था, ठीक है, सुस्पष्टता से किया जाता था। उदाहरण के लिए लगभग ढाई सौ ईस्वी पूर्व में अक्षर अ इस प्रकार लिखा जाता था, ठीक है। ढाई सौ ईस्वी पूर्व अ को आप देख सकते हैं इस तरह से लिखा जाता था और पाँच सौ ईस्वी पूर्व में यह इस आकृति में लिखा जाने लगा, ये भौ की तरह कुछ, ठीक है। तो इस तरह से काल निर्धारण किया जाता था अभिलेखों का। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो है प्राकृतिक भाषा किसे कहते हैं। यह भी काफ़ी important question है। प्राकृतिक भाषा उन भाषाओं को कहा जाता था जो सामान्य भाषा होती थी। प्राकृतिक भाषा उस समय आम लोगों की जो बोलचाल की भाषा थी उसे प्राकृतिक भाषा कहा जाता था, ठीक है। प्राचीनतम अभिलेख प्राकृतिक भाषाओं में लिखे जाते थे। वहाँ पे जो काफ़ी जो पुराने अभिलेख हैं वो आपके प्राकृतिक भाषाओं में ही लिखे जाते थे। इस अध्याय में अजातशत्रु और अशोक जैसे नाम प्राकृतिक भाषा में लिखे गए हैं, ठीक है। इस अध्याय में आपका जो अजातशत्रु और अशोक का नाम है आपके सेकंड चैप्टर में, वो आपका प्राकृतिक भाषा में लिखा गया क्योंकि यह नाम प्राकृतिक अभिलेखों से प्राप्त हुए हैं, ठीक है। इसे भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, जनपद क्या है? तो जनपद का अर्थ है एक ऐसा भूखंड, ठीक है। जनपद का अर्थ एक ऐसे भूखंड से है जहाँ कोई जन यानी लोग, कुल या जनजाति अपना पांव रखता है अथवा बस जाता है। इस शब्द का प्रयोग प्राकृतिक एवं संस्कृत दोनों में मिलता है। तो जनपद कौन सी भाषा से आया है? प्राकृतिक और संस्कृत भाषा से। आप इसे याद रखें। और जनपद का अर्थ ऐसा भूखंड है जहाँ पे लोग निवास करते हैं या लोग रहते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, ओलिगार्की या समूह शासन किसे कहते हैं? तो सत, जहाँ सत्ता पुरुषों को एक समूह के साथ में होती है उसे ओलिगार्की या समूह शासन कहा जाता है। ठीक है, यहाँ पे सत्ता सिर्फ एक पुरुष द्वारा नहीं, पुरुषों के एक समूह द्वारा जहाँ पे चलाया जाता था उसे ओलिगार्की या समूह शासन कहा जाता था। तो ये थे कुछ important question answer chapter 2 से रिलेटेड। इसका सेकंड पार्ट भी आज जल्द आएगा। आप मुझे comment में बताइए ये फर्स्ट पार्ट आपको कैसा लगा और सेकंड पार्ट आपको चाहिए या नहीं। अगर आपको सेकंड पार्ट चाहिए तो comment में ज़रूर बताइए। साथ ही वीडियो को लाइक, कमेंट, शेयर करें और channel को सब्सक्राइब करें ताकि आपको और भी चैप्टर के important question answers मिलती रहे। धन्यवाद।